नमस्कार मित्रों, मैं Dr Tanvi Singh अपने channel Eternal Edusense classes for Sanskrit में एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूँ। मित्रों, आज हम लेकर आए हैं KVS 2022 का TGT SANSKRIT का पूरी जानकारी लेकर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पाठ्यक्रम में एक बहुत बड़ा बदलाव हो गया है। पहले पाठ्यक्रम कुछ और था और इस बार पाठ्यक्रम में काफी परिवर्तन हो गया है। तो Vacancy की डिटेल, बाकी सारी चीजें आप लोग देख चुके हैं, तो मैं उसको यहाँ पर नहीं बताऊंगी, लेकिन फिर भी Sanskrit में 245 सीटें हैं लगभग और उसमें जनरल की 101 सीट है, तो मतलब 100 प्लस सीटें हैं Sanskrit की, जनरल की, और बाकी टोटल 245 सीट है। तो हमारे चैनल के माध्यम से KVS का शून्य से शिखर तक की तैयारी कराई जाएगी, यानी हम जैसे TGT की तैयारी, TGT UP, TGT PGT की तैयारी अपने चैनल के माध्यम से करा रहे हैं, निःशुल्क क्लास है ये, वैसे ही हम KVS का जो भी बच्चे TGT से Sanskrit शिक्षक बनना चाहते हैं उनके लिए हम पूरा प्रयास करेंगे कि पूरे पाठ्यक्रम को यहाँ पर बता दिया जाए। यहाँ पे केवल Sanskrit को ही नहीं बताया जाएगा, आपके पाठ्यक्रम में कुछ चीजें और भी ऐड है, उन सारी चीजों को Sanskrit के अलावा और भी जो भी पढ़ना है वो सब हमारे चैनल के माध्यम से आपको पढ़ाया जाएगा। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। तो आज हम देखेंगे TGT SANSKRIT का पूरा जानकारी हमारे channel Eternal Edusense classes for Sanskrit के माध्यम से। तो यहाँ पे हम सारी चीजों को देख लेंगे, आप पूरे पाठ्यक्रम को ध्यान से देखिएगा और उसी हिसाब से हम एक रणनीति तय करेंगे कि हमें KVS की तैयारी कितने दिनों में और कैसे करनी है। तो अगर आप 10 लोग भी सीरियसली हमारे चैनल के साथ चलेंगे तो निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी। लेकिन जो भी लोग हमारे चैनल पे जुड़े वो सीरियस ही जुड़े, ताकि आपको पूरी चीजें शुरू से अंत तक समझ में आ जाए। तो सबसे पहले किसी भी चीज की तैयारी करने से पहले हमें उसका पाठ्यक्रम जानना बहुत जरूरी है और आप पाठ्यक्रम को साथ में लेकर ही तैयारी करें और उसमें टिक करते चले कि हमने ये चीज पढ़ ली, तो एक बार तो पूरा पाठ्यक्रम आपको पढ़ना ही है। तो आप लोग इस चैनल के माध्यम से KVS की पूरी तैयारी कर सकते हैं, वो भी निःशुल्क। तो चलिए हम सबसे पहले आज पाठ्यक्रम को समझ लेते हैं कि पाठ्यक्रम में क्या-क्या चीजें कैसे-कैसे पढ़नी है। तो चलिए देखते हैं पाठ्यक्रम को। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि यहाँ पे यहाँ पे टीजीटी यानी ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स का ये पाठ्यक्रम है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं आपको Sanskrit का पूरा पाठ्यक्रम बताऊंगी, उसके अलावा जितनी भी चीजें आपको पढ़नी है उसको भी एक सार के रूप में समझा देती हूँ कि आपका जो एग्जाम का एग्जाम में कितने क्वेश्चन आएंगे, कैसे आएंगे, वो सारी चीजें मैं आपको यहाँ पे समझा देती हूँ। यहाँ पे आपको टोटल 180 नंबर के 180 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक प्रश्न के लिए एक नंबर दिया जाएगा और उसके लिए आपको 180 मिनट दिए जाएंगे। और वो जो 180 मिनट दिए जाएंगे उसमें आप किसी भी पार्ट में कितना भी समय लगा सकते हैं। किसी पार्ट के लिए आपका समय निर्धारित नहीं है क्योंकि आपके syllabus में बहुत सारी चीजें हैं। तो आप 180 मिनट में उन 180 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। किसी भी पार्ट को सॉल्व करने के लिए समय की कोई बाध्यता नहीं है, आप पूरे 180 मिनट का यूज कर सकते हैं। तो जैसे पहले नेट में होता था या और भी एग्जाम में होता है कि पहले आपको इस पार्ट को सॉल्व करना है, तो ऐसी कोई बाध्यता नहीं है, आप पूरे समय में पूरे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। अब रही बात 180 क्वेश्चंस में कैसे कैसे इन्होंने डिवाइड किया है, उस चीज को हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए, आपका सबसे पहले लैंग्वेज से क्वेश्चन आएगा। लैंग्वेज में आपका इंग्लिश से क्वेश्चन रहेगा और हिंदी से। 10 क्वेश्चन आपके इंग्लिश से होंगे और 10 क्वेश्चन इंग्लिश से होंगे, तो ये हो गया 20 नंबर का। फिर आपके 20 क्वेश्चन आएंगे जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग और कंप्यूटर के। उसमें भी डिवाइड किया है कि जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के 10 क्वेश्चन आएंगे, 5 क्वेश्चन आपके रीजनिंग एबिलिटी के आएंगे और 5 क्वेश्चन कंप्यूटर से पूछे जाएंगे। इन सारे पार्ट का मैं अलग-अलग वीडियो अपने चैनल के माध्यम से अपलोड करूंगी ताकि आपको एक ही जगह से सारी चीजें आसानी से मिल जाए।
तो आप यहाँ देख लीजिए, दस क्वेश्चन आपके हिंदी से आएंगे, दस क्वेश्चन इंग्लिश से आएंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ट्वेंटी मार्क्स जो है वो जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर से दस क्वेश्चन आएंगे, पांच क्वेश्चन रीजनिंग का होगा और पांच क्वेश्चन कंप्यूटर का होगा। तो ये सब की वीडियो अलग-अलग से मैं बना के अपने चैनल पे अपलोड कर दूंगी। फिर आपके चालीस क्वेश्चन जो है वो पैडागॉगी से आएगा, जिसमें इसने पार्ट को डिवाइड किया है। अंडरस्टैंडिंग द लर्नर से दस क्वेश्चन आएगा, अंडरस्टैंडिंग टीचिंग लर्निंग से पंद्रह क्वेश्चन आएगा, फिर आपका लर्निंग एनवायरनमेंट से और स्कूल ऑर्गेनाइजेशन एंड लीडरशिप और पर्सपेक्टिव इन एजुकेशन से, ये इन तीनों पार्ट से मिला के पंद्रह क्वेश्चन होंगे। टोटल ये चालीस क्वेश्चन यहाँ से आएगा। तो आप देख सकते हैं बीस क्वेश्चन यहाँ से, बीस क्वेश्चन यहाँ से, बीस, बीस, चालीस और चालीस, ये हो गए अस्सी क्वेश्चन। ये आपके पीआरटी में भी, पीआरटी में, पीजीटी में, टीजीटी में ये तो रहेगा ही। तो हम यहाँ पे टीजीटी की बात कर रहे हैं, इसलिए हम टीजीटी के ही उससे देखते हैं। तो टीजीटी में ये आप किसी भी सब्जेक्ट से हो तो आपको ये अस्सी नंबर ऐसे ही तैयार करने हैं। Sanskrit के स्टूडेंट्स को थोड़ी दिक्कत होती है इस सब पार्ट में, लेकिन फिर भी हमारे चैनल के माध्यम से इस सारे पार्ट को भी क्लियर करा दिया जाएगा। इसके बाद बात आती है सब्जेक्ट की, तो सब्जेक्ट से आपके सौ क्वेश्चन आएंगे और इसका syllabus भी KVS के द्वारा बता दिया गया है। तो ये हो गए टोटल एक सौ अस्सी क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आएंगे। अभी हम इसके बाद उन Sanskrit के जो syllabus है उसको भी देखेंगे। फिर यहाँ पे एक चीज और यहीं पे जान लीजिए, फिर आपके साठ क्वेश्चन जो साठ नंबर में तीस नंबर जो आपका सब्जेक्ट होगा उसके डेमो का होगा और तीस नंबर इंटरव्यू पे मिलेगा। तो ये भी साठ नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। अगर आप रिटन क्लियर कर लेते हैं तो आपका तीस नंबर का डेमो होगा और तीस नंबर का इंटरव्यू होगा। और उसके बाद आपकी जो मेरिट बनेगी उसका आ, सत्तर तीस के अनुपात में होगा, यानी सत्तर परसेंट नंबर आपके लिए जाएंगे यहाँ से रिटन टेस्ट से, और तीस परसेंट जो है आपके ये साठ परसेंट, साठ नंबर के आ, कितना आप पाए हैं उसमें से, तो उसका ऐसे वेटेज बनेगा। तो यही सत्तर तीस का होगा, फाइनल मेरिट इसके ही आधार पे बनेगी। तो आपके लिए ये 180 नंबर बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा कि इस 180 में आप कितने नंबर गेन करते हैं। उसके बाद आपको डेमो देना होगा। आप Sanskrit से हैं तो आपको Sanskrit का, हिंदी से हैं तो हिंदी का आपको डेमो देना होगा और 30 नंबर इंटरव्यू के होंगे। तो यहाँ यहाँ पर पहुंचने के लिए आपको ये चीजें क्लियर करनी होंगी। तो आपको पहले ये वाला जितना पोर्शन है इसको आपको पढ़ना होगा और इसको क्लियर करना होगा, तब आप इंटरव्यू तक जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने पूरा बता दिया कि कैसे कैसे क्या आपको पढ़ना है। अब बात होती है टीजीटी के पाठ्यक्रम की। पहले क्या होता था KVS में, टीजीटी में आ, ऐसे ही जैसे पीआरटी का syllabus होता था, इंग्लिश पूछता था, हिंदी पूछता था, जीएस पूछता था, करंट अफेयर पूछता था, रीजनिंग पूछता था, पेडागॉजी से क्वेश्चन पूछता था, लेकिन सब्जेक्ट से नहीं पूछता था, सब्जेक्ट को इंटरव्यू में ही पूछता था। लेकिन इस बार बहुत बड़ा बदलाव ये है कि आपके सब्जेक्ट से 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो 100 नंबर के होंगे। तो अब हम देख लेते हैं Sanskrit टीजीटी का पाठ्यक्रम। तो देखिए यहाँ पे जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, विशेष पाठ्यक्रम में एनसीईआरटी सीबीएसई पाठ्यक्रम में प्रदत्त कक्षा छठवीं और दसवीं, यहाँ पे कुछ मैं आपको बता देती हूँ कि आपको कक्षा छह से कक्षा दस तक की जो पुस्तकें हैं उसमें अंतर्निहित अवधारणा संकल्पना सम्मिलित है। हालांकि प्रश्नों के माध्यम से उपरोक्त अवधारणाओं और अनुप्रयोगों की स्नातक स्तर की गहन समझ का आकलन किया जाएगा। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि आपको एनसीईआरटी की कक्षा छह से लेकर दस तक की जो Sanskrit की किताब है उसको आपको पढ़नी है, और जो आपकी समझ का आकलन किया जाएगा वो स्नातक स्तर का किया जाएगा। ठीक है, तो आप देखिए जो रुचिरा प्रथमो भागो है ये क्लास सिक्स में चलती है, मैं यहाँ बता दूं। फिर रुचिरा द्वितीय भाग ये क्लास सेवन में चलती है। फिर रुचिरा तृतीय भागो ये क्लास एट्थ में चलती है।
फिर शेमुसी प्रथमो भागो, ये क्लास नाइन्थ में चलती है। और फिर है शेमुसी द्वितीय भागो, ये क्लास टेंथ में चलती है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि पाठ्यक्रम में पूरा का पूरा किताब को यहाँ पे दे दिया गया है, तो आपको पूरी किताबें पढ़नी है। मैं अपने चैनल पे आ, सारी जितनी भी किताबें हैं उनका एक एक पाठ पढ़ाऊंगी, मतलब Sanskrit मूल पाठ, उसका हिंदी अनुवाद, उनसे बनने वाले प्रश्न, उसमें जितने भी शब्द अर्थ सब होंगे, आपको पूरा सॉल्व करके जाना है। प्रश्न कहीं से भी बन सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं रुचिरा प्रथम भाग में क्या क्या है। एनसीईआरटी नई दिल्ली द्वारा प्रकाशित ये पुस्तक है। इसमें देखिए शब्द परिचय एक, शब्द परिचय दो, शब्द परिचय एक, शब्द परिचय दो, शब्द परिचय तीन। फिर है अगला पाठ विद्यालय, फिर है वृक्षा, फिर है समुद्र तटः, फिर है बकस्य प्रतिकारः, फिर है सुक्ति स्तबकः, क्रीड़ा स्पर्धा, कृषिका कर्मवीराः, दशमः त्वम असि, विमानयानम रचयाम, अ ह आ च, कारक विभक्ति परिचय, शब्द रूपाणि, अकारांत उकारांत, पुल्लिंग शब्द रूपाणि, धातु रूपाणि, लट लकारे प्रथम पुरुष, सर्वनाम पद परिचय, संख्या ज्ञानम। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या करेगा, जैसा आप टीजीटी की परीक्षा देते हैं तो यहाँ पे स्नातक स्तर का दिया है ना, तो यही सब चीजें जो है स्नातक स्तर के लेवल का भी पूछ देगा। तो ग्रामर तो अगर आप टीजीटी की परीक्षा में तैयार करते हैं तो उससे आपका काम चल जाएगा। तो ये था क्लास सिक्स से ये सारे पाठ है, ये सारे पाठ आपको पढ़ने हैं क्योंकि syllabus में दिया है। तो पहले तो हम इन सारे पाठों को पढ़ेंगे, इनके जितने भी अभ्यास दिए हैं उनको देखेंगे, फिर उसके बाद फिर हम इनसे बनने वाले प्रश्नों को भी देखेंगे कि कैसे कैसे प्रश्न बनेंगे। तो आपको ऐसे ही सारी चीजें पढ़नी है। फिर आपका रुचिरा द्वितीय भाग एनसीईआरटी नई दिल्ली द्वारा प्रकाशित क्लास सेवेंथ में ये चलती है। इसमें सबसे पहले है सुभाषितानि, फिर है दुर्बुद्धि विनश्यति, स्वावलंबनम, पंडिता रमाबाई, सदाचारः, संकल्पः सिद्धिदायकः, त्रिवर्णध्वजः, अहमपि विद्यालयं गमिष्यामि, विश्वबंधुत्वं, समवायो हि दुर्जयः, विद्याधनम, अमृतम संस्कृतम, लालन गीतम, परिशिष्ट वर्ण विचारः, कारकम, शब्द रूपाणि, धातु रूपाणि च। तो ये क्लास सेवेंथ का है।
तो अब हम देखेंगे रुचिरा तृतीयो भाग एनसीईआरटी नई दिल्ली द्वारा प्रकाशित। ये क्लास एट्थ में चलती है। इसमें कौन कौन से पाठ हैं जिसको आपको पढ़ना है? सुभाषितानी, बिलस्य वाणी, न कदापि मे श्रुता, डीजी भारतम, सदैव पुरतो निदेहि चरणम, कंटके नैव कंटकम, गृहम शून्यम सुताम बिना, भारत जनताहम, संसार सागरस्य नायकाः, सप्त भगिन्यः, नीति नवनीतम, सावित्रीबाई फुले, कः रक्षति कः रक्षितः, क्षितौ राजते भारत स्वर्णभूमि, आर्यभटः, परिशिष्ट संधि, कारकम, शब्द रूपाणी, इसमें मातृ, अस्मद, युष्मद, स्वश्री, राजन च। तो आपको एक चीज ध्यान रखिएगा, ये हम लोग छाट लिया जाएगा कि शब्द रूप में कौन कौन से शब्द रूप इन सारे कोर्स में दिया है कक्षा छह से आठ तक में, उन्हीं को आप याद करके जाएंगे। किताब में भी दिया होगा। संभावना यही बनेगी कि जो ये किताबें हैं इनमें से ही प्रश्न बनेगा, चाहे व्याकरण हो चाहे गद्यांश पद्यांश हो, तो आपको एक एक चीज को ध्यान से पढ़नी पढ़ना होगा। तो ये बहुत ही इजी होगा कि हम क्लास सिक्स से लेके टेंथ तक की एनसीईआरटी की जो Sanskrit की किताबें हैं उनको पूरा पूरा का पूरा पढ़ के जाएं, तो आपको कुछ भी नया नहीं लगेगा, आप बड़े ही आराम से सॉल्व कर लेंगे। फिर देखिए धातु रूपाणी में पठ, खाद, इक्ष च धातवः, प्रत्यय में तुमुन, कत्वा, ल्यप च। फिर अब हम देखेंगे शेमुषी प्रथमो भागः एनसीईआरटी नई दिल्ली द्वारा प्रकाशित, ये क्लास नाइन्थ में चलती है। इसमें देखिए भारती वसंत गीति गीति, स्वर्णकाकः, गोदोहनम, सुक्तिमौक्तिकम, भ्रांतो बालः, सिकता सेतु, जटायो शौर्यम, पर्यावरणम, वांगमनः प्राणस्वरूपम, व्याकरण विधि। संधि में आपका स्वर संधि, गुण संधि, वृद्धि, यण अयादि, व्यंजन में जशत्व संधि, म स्थाने अनुस्वारः, विसर्ग संधि, विसर्गस्य उत्तरत्वं, शब्द रूपाणी बालक, कवि, साधु, पितृ, लता, नदी, मातृ, राजन, भवत।
विद्वस अस्मद युष्मद तद इदम किम। धातु रूप में पठ, गम, वद, भू, क्रीड, नृ, दृश, शक, ज्ञा, अस, क्री, दा, क्री, श्रु, पा, सेव, लब, ये सब छाट के एक जगह लिखना होगा कि शब्द रूप में क्या क्या है, धातु रूप में क्या क्या है, उसी हिसाब से सारी चीजें एक जगह करके फिर हम लोग पढ़ेंगे। कारक विभक्ति, प्रत्याह, कत्वा, तुमुन, ल्यप, क्वत्वतु, शतृ, सानच, कत। संख्या ज्ञानम, उपसर्गाः द्वाविंशति यानी बाईसों उपसर्गों के बारे में आपको पढ़ना है। अव्ययानि, स्थान बोधकानि, अत्र तत्र अन्यत्र सर्वत्र यत्र एकत्र उभयत्र। काल काल बोधकानि, यदा तदा सर्वदा एकदा पुरा अधुना अद्य श्व ह्य। प्रश्न बोधकानि किम कुत्र कति कदा कुतः कथम किमर्थम। अन्यानि च अपि यदि तर्हि यथा तथा सम्यक एव। रचना प्रयोग और पत्र लेखनम। तो ये सारी चीजें आपको पढ़नी है। कुल मिला के ये टीजीटी का ही syllabus में बहुत सारी चीजें आपको नहीं पढ़नी पड़ेगी क्योंकि व्याकरण हर जगह एक जैसा ही है। तो आप अगर यूपी टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं या कहीं भी व्याकरण पढ़े हैं तो आपको व्याकरण में बहुत मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यही सब जो पाठ दिया है इसको आपको पढ़ना होगा। बाकी सारी चीजों में संधि समास ये सब में आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। फिर है शेमुषी द्वितीय भाग, एनसीईआरटी नई दिल्ली द्वारा प्रकाशित, क्लास टेंथ में ये चलती है। आप एनसीईआरटी की जितनी भी किताबें हैं उनको एनसीईआरटी के किसी भी ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं, वहां से आपको ये सारी किताबें मिल जाएंगी। फिर है यहाँ पे पहला पाठ है सूची पर्यावरणम, बुद्धिर्बलवती सदा शिशु लालनम, जननी तुल्य वत्सला, शुभाषितानि, सौहार्द प्रकृते शोभा, विचित्र साक्षी, सुक्तयः अन्योक्तयः व्याकरण विधि। संधि में व्यंजन संधि, वर्गीय प्रथम वर्णस्य तृतीय वर्णे परिवर्तनम, प्रथम वर्णस्य पंचम पंचम वर्णे परिवर्तनम, विसर्ग संधि, विसर्गस्य उत्वम रत्वम विसर्ग लोपः, विसर्गस्य स्थाने स श ष, अव्यय में उच्चै च श्व ह्य अद्य अत्र तत्र यत्र कुत्र इदानीम अधुना संप्रति सांप्रतम यदा तदा कदा सहसा वृथा शनै अपि कुतः इतस्ततः यदि तर्हि यावत् तावत्।
तो ये सब चीजें आपको पढ़नी है। प्रत्यय में तद्धिता, तद्धित में मतुप, ठक, त्व, तल, स्त्री प्रत्यय में टाप, नीप, समास में तत्पुरुष विभक्ति, बहुव्रीहि, अव्ययी भाव, अनु, उप, सह, निर, प्रति, यथा, द्वंद्व, केवलम इतरेतरः, वाच्य परिवर्तनम, केवलम लटलकारे, कर्तृकर्म क्रिया, रचना प्रयोग समय, अशुद्धि संशोधन, पत्र लेखनम। तो आप व्याकरण को देख रहे होंगे कि व्याकरण में आपको बहुत मेहनत नहीं करनी है। अगर आप टीजीटी की तैयारी किए हैं इसके पहले तो व्याकरण में आपको बिल्कुल मेहनत नहीं करनी है, लेकिन फिर भी हम इन सारी किताबों में कैसे दिया है उसके हिसाब से पढ़ेंगे। तो ये पाठ्यक्रम आपके सामने है, इसमें से टोटल 100 प्रश्न बनेंगे और सबका नंबर होगा एक नंबर प्रत्येक पे, प्रत्येक प्रश्न पे मिलेंगे। और 80 क्वेश्चन जो होंगे उसको हमने बता दिया है कि 10 क्वेश्चन हिंदी से, 10 क्वेश्चन इंग्लिश से, आपके 10 क्वेश्चन करंट अफेयर्स से होंगे, 5 क्वेश्चन आप 10 क्वेश्चन, हाँ 10 क्वेश्चन आपके करंट अफेयर से होंगे, 5 क्वेश्चन आपके रीजनिंग से होंगे और 5 क्वेश्चन आपके कंप्यूटर से होंगे। ये हो गए 40 और 40 नंबर आपके पैडागॉजी से होगा। तो ये पूरा पाठ्यक्रम जो रिटन टेस्ट होगा ये टोटल 180 अंक का होगा और सब पे आपको एक नंबर मिलेगा और 180 मिनट भी मिलेगा। तो किसी भी पार्ट को करने के लिए समय की कोई बाध्यता नहीं है। टोटल 180 प्रश्न होंगे। आपका मन करेगा तो आप Sanskrit में ज़्यादा टाइम दे दीजिएगा, आपका जल्दी Sanskrit का प्रश्न जल्दी सॉल्व हो जाएगा तो आप पैडागॉजी के क्वेश्चन कर सकते हैं, आप रीजनिंग कर सकते हैं, लेकिन आपको स्पीड बढ़ानी होगी क्योंकि मुझे लगता है कि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें गद्यांश होंगे, पद्यांश होंगे, तो टाइम टेकिंग होगा। तो आपको उसी हिसाब से पढ़ना है और प्रैक्टिस करना है। हो सकता है आपको पूरा पेपर ही आ रहा हो, लेकिन अगर आप समय का सही मैनेजमेंट नहीं करेंगे तो आपसे प्रश्न छूटने की पूरी की पूरी संभावना होगी। लेकिन अगर आप syllabus के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे तो आपका पूरा syllabus कवर हो जाएगा और प्रश्न भी आपको पढ़े पढ़ाए ही मिल जाएंगे। तो डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप KVS में टीचर बनना चाहते हैं तो आपको पाठ्यक्रम को लेकर चलना होगा। आप पाठ्यक्रम के हिसाब से तैयारी करेंगे तो आपकी पूरी तैयारी हो जाएगी और आपको सिलेक्शन ज़रूर ही मिलेगा। और आ, आप Sanskrit का ये जितनी भी किताब है, क्योंकि अगर आप मेरे चैनल से जुड़े हैं तो हमारा जो चैनल है उसका जो टेलीग्राम का लिंक है उसको आप लोग कर लीजिएगा ज्वाइन। जो बच्चे अगर डाउनलोड नहीं कर पाते हैं तो आपको वहाँ से एक एक किताब का एक एक चैप्टर मैं पीडीएफ में दे दूंगी और इसको मैं एक एक पार्ट को पढ़ाऊंगी और इसको सॉल्व भी करा दूंगी। थोड़ा टाइम लगेगा, परीक्षा अभी आपकी तीन चार पाँच महीने बाद ही होगी, तो हम धीरे धीरे पूरे syllabus को कवर करूँ करेंगे। तो आप हमारे चैनल पे जुड़े रहिए, हमारे चैनल के माध्यम से अपनी तैयारी को आसान बनाइए। हमारा चैनल पूरी तरह से निःशुल्क है। ये उन छात्रों के लिए भी बनाया गया है जो शुल्क के अभाव में कहीं ना कहीं पढ़ नहीं पाते हैं। मैं मार्केट से अच्छी अच्छी किताबें लेकर आती हूँ और उनकी ही आ, मदद से मैं आप सभी का सहयोग कर पाती हूँ। बहुत सारे बच्चे तो किताबें भी नहीं खरीद पाते हैं, लेकिन अगर आपके पास मोबाइल है और नेट है तो आप बड़े आराम से कोई भी एग्ज़ाम निकाल सकते हैं। ये तो एक बहुत छोटा सा एग्ज़ाम है टीजीटी। आजकल लोग आईएएस पीसीएस का एग्ज़ाम भी मोबाइल और यूट्यूब के माध्यम से निकाल ले रहे हैं, तो डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आ, अभी तो आपके फॉर्म ही भरे जा रहे हैं, तो अभी भी आपके पास तीन से चार महीने मान के चलिए हैं, तो तीन चार महीने में आप अपनी तैयारी को बहुत ही अच्छी कर सकते हैं। लेकिन यही है कि आपको अपना जो रिदम है वो तोड़ना नहीं है, आपको रोज पढ़ना होगा कुछ न कुछ। तो आज आप syllabus को देखिए, syllabus पे पूरा विचार करिए और ये जो 80 नंबर का है इसको भी हम एक एक पार्ट को लेकर आएंगे कि जनरल इंग्लिश में आपको क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, जनरल हिंदी में आपको क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। वैसे ये जितने भी टॉपिक्स दिए हुए हैं सबको हम एक एक पार्ट में लेकर आएंगे और पढ़ेंगे। यहाँ पे अगर मैं एक एक चीज को बताऊंगी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और आपके लिए बोरिंग भी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको सिर्फ समझना है कि आपके पेपर का प्रारूप क्या है। तो आप पेपर का प्रारूप समझ लीजिए। Sanskrit का syllabus मैंने पूरा आपके सामने रख दिया है। आपको Sanskrit के स्टूडेंट को तो मुझे लगता है आपको इन्हीं 80 नंबर पे बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। बाकी ये 100 नंबर तो कैसे भी अगर आप ये पूरा syllabus पढ़ लेंगे तो आप बड़े आराम से सॉल्व कर लेंगे। तो आपको Sanskrit के बच्चों में जो भी कंपटीशन होगा वो उसी 80 नंबर में होगा। तो आप पूरा लेकर चलिएगा कि आपको 180 क्वेश्चन में ही आपको पूरा जो आपका मेरिट होगा वो पूरे 180 प्रश्न से ही आएगा। ये 100 नंबर से कुछ नहीं होने वाला है। आपको ये 100 नंबर तो तैयार करना ही है, ऊपर से ये 80 नंबर भी बिल्कुल तैयार करना है। तो हम इसके लिए एक रणनीति बनाएंगे और उसके हिसाब से आ, हम वीडियो बनाएंगे और एक रणनीति के तहत चलेंगे ताकि पूरी तैयारी को हम अच्छे से कर पाएँ। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमः संस्कृताय, धन्यवाद।